So hey guys welcome back to Sudhanshu Singh music YouTube channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं patcher के बारे में, किस तरह से आप patcher में खुद के plugins क्रिएट कर सकते हो inside FL Studio. So let's get started. लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि मैं एक बहुत ही ज़्यादा लंबी वेकेशन पे था, लगभग एक महीने की मेरी वेकेशन थी। बाकी जितनी वीडियोस आ रही थी वो सब स्केड्यूल्ड थी पहले से ही। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो अब शुरू करते हैं कि patcher आखिर होता क्या है। तो patcher को आप FL Studio की यूटिलिटी कह सकते हो, जिसके अंदर आप बेसिकली plugins बना सकते हो खुद के, या फिर ये कहूँ routings कर सकते हो। तो patcher जो है बेसिकली दो जगह पे आता है, पहला है ये इंस्ट्रूमेंट वाली जगह पे और दूसरा जो है वो मिक्सर वाली जगह पे आता है। तो अगर यहाँ पर मैं ऐड पे क्लिक करूँ तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ आता है patcher, जिस पे क्लिक करके आप patcher खोल सकते हैं। सो this is patcher, बड़ा ही मिनिमलिस्टिक सा इंटरफेस है। सेम यही patcher आप यहाँ पर भी खोल सकते हैं। तो ये रहा patcher. तो यहाँ पर मैंने patcher ओपन किया है एज एन इफेक्ट और यहाँ पर मैंने patcher ओपन किया है एज एन इंस्ट्रूमेंट। हम दोनों चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। फिलहाल हम बात करते हैं कि एज अ इंस्ट्रूमेंट किस तरह से यूज़ किया जाए patcher. अगर मैं यहाँ पर करूँ राइट क्लिक तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है ऐड प्लगइन करने का और यहाँ पर आप प्लगइन ऐड कर सकते हो। अब प्लगइन ऐड करने में देखो क्या है, यहाँ पर आप इंस्ट्रूमेंट प्लगइन भी ऐड कर सकते हो, साथ साथ इफेक्ट वाली प्लगइन भी ऐड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ हार्मलेस, ठीक है। इस पर डबल क्लिक करेंगे, देखो यहाँ पर फोटो बनी हुई आ जाती है, इस पर डबल क्लिक किया, हार्मलेस खुल गया। और यहाँ पर देखो मैं अपने कीबोर्ड में मैंने की प्रेस करी तो वहाँ पर वो बजना चालू हो गया। मैं इस प्लक वाली वैल्यू को थोड़ा पीछे ले जाऊँगा जिससे कि वो प्लक ही साउंड आए। अब ये वो वाली नॉर्मल चीज़ है जो आप ऑलरेडी यहाँ पर जाके कर सकते हो। लिटरली जस्ट मैं यहाँ पर जाके हार्मलेस ऐड कर सकता था और यहाँ पर राइट क्लिक पियानो रोल करके वो चीज़ ऐड कर सकता था। लेकिन patcher में डिफरेंट क्या चीज़ है कि आप यहाँ पर सिर्फ एक ही चीज़ नहीं ऐड कर सकते, यहाँ पर आप काफ़ी सारी और भी चीज़ें ऐड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने अगेन राइट क्लिक किया और यहाँ पर मैंने ऐड plugins में किया और लेट्स से मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया, लेट्स ऐड सिट्रस, काफ़ी अच्छा VST है, सिट्रस मैंने ऐड कर दिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ routing हो रखी है, यहाँ पर ग्रीन लाइन चल रही है, यहाँ पर येलो लाइन चल रही है, राइट। अब एक बार इसकी आवाज़ सुनो सबसे पहले। So basically this is patcher. Patcher में आप routings क्रिएट करते हो कि किस तरह से साउंड सोर्स जा रहा है। यहाँ पर जो आपको ग्रीन कलर की लाइन मिल रही है उसको हम कहते हैं मिडी सिग्नल। ये जो मैं मिडी प्रेस कर रहा हूँ अपने मिडी कीबोर्ड में, वो सिग्नल यहाँ से जाएगा। और ये जो येलो वाली लाइन है इसको हम कहते हैं ऑडियो सिग्नल की ऑडियो किस तरह से ट्रैवल कर रही है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ से इसको हटा दूँ, देखो हार्मलेस वाली लाइन कट गई, अब वो टिंग टिंग की आवाज़ ही नहीं आ रही। अगर मैं इसको भी हटा दूँ, मतलब कि from FL Studio to FL Studio कोई भी कनेक्शन ही नहीं है, तो आवाज़ नहीं आएगी। अब देखो मीडी प्रेस हो रही है, यहाँ पर दिखा रहे हैं पैनल पे, लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है। सिर्फ इसको कनेक्ट कर दिया, अगर सिर्फ इसको कनेक्ट कर दिया, दोनों कनेक्ट कर दिया, तो ये बड़ी सिंपल सी चीज़ होगी। तो इससे आप ये भी समझ सकते हो कि लेयरिंग के लिए कितना ज़्यादा यूजफुल हो सकता है patcher. Let's add another instrument over here, let's add FL keys as well. तो यहाँ पर मैंने ऐड करी है FL कीज़ और अब देखो अब तीनों चीज़ की साउंड एक साथ आएगी।
यहाँ पर अगर सिट्रस की आवाज़ आपको ज़्यादा लग रही है तो आप यहाँ पर जाके इसकी आवाज़ कम भी कर सकते हैं। और अगर मैं इस पर राइट क्लिक करूँ तो ये म्यूट हो जाएगा सिग्नल। अगर मैं इस पर भी राइट क्लिक कर दूँ, you can only listen to the F L key signal right. F L keys पर राइट क्लिक किया, तीनों सिग्नल बंद हो गए, नो ऑडियो। यहाँ पर राइट क्लिक किया, हार्मलेस वाला ऑन हो गया। फिर राइट क्लिक किया, हार्मलेस वाला ऑफ। अभी मैंने सबको ऑन कर दिया। उसके बाद मैं बैलेंस कर सकता हूँ कि किस चीज़ की वॉल्यूम कितनी ज़्यादा होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मेरे को एफ एल कीज़ की वॉल्यूम ज़्यादा चाहिए और इसकी आवाज़ मेरे को बहुत कम चाहिए। यहाँ पर मैं चलता हूँ और यहाँ पर एनवेलप में मैं इसको थोड़ा सा छेड़ना चाहूँगा। हम्म, इसका रिवर्ब बंद करते हैं। अगर आपको सिट्रस के ऊपर एक साउंड डिज़ाइन वाली वीडियो चाहिए तो उसके लिए भी आप नीचे कमेंट कर सकते हो कि मैंने किस तरह से किया अभी बंद वगैरह। अभी आपको लग रहा होगा कि patcher सिर्फ एक लेयरिंग प्लगइन है, तो ऐसा नहीं है। Let's add another plugin over here, but this time I will be not adding an instrument plugin, let's add an effect plugin. तो लेट्स से मैं EQ ऐड कर लेता हूँ, सबसे ज़्यादा बेसिक प्लगइन है। EQ आप देखते हो इसके कनेक्शन नहीं हुआ है because this is not a MIDI plugin. ये मीडी से नहीं चलता, ये चलता है साउंड से, ऑडियो सोर्स से। मैंने यहाँ पर कुछ भी उठा दिया, चलो सिट्रस का आ गया मेरे हाथ में ये पॉइंट, मैंने इसको यहाँ पर लगा दिया। अब जो सिट्रस वाला है वो इस EQ से जा रहा है, मतलब अब सिंपल समझो routing है ये। सिट्रस की जो आवाज़ है वो इस EQ में जा रही है। अब EQ में मैं कुछ भी कर सकता हूँ, लेट से इसको ऊपर कर दिया, इसको नीचे कर दिया वगैरह वगैरह कुछ भी चीज़, और EQ से मैं वापस ले आया साउंड को इधर ही। अगर मैं इसको बंद कर दूँ, अगर मैं यहाँ पर कर दूँ डिफ़ॉल्ट, नॉर्मल साउंड है, मतलब सिंपल सी चीज़ है कि यहाँ पर EQ में जो भी चीज़ करने वाला हूँ वो सिट्रस में रिफ्लेक्ट होगी। और सिट्रस में क्यों रिफ्लेक्ट हो रही है? बिकॉज मैंने इस तरह की routing वहाँ पर कर रखी है। एक और चीज़ जो ध्यान देने वाली है, अगर मैं इस एफ एल कीज़ को भी यहीं लगा दूँ, हार्मलेस को भी यहीं लगा दूँ, और अगर अब मैं इस पैरामीटर की को इधर कनेक्ट करूँ तो अब ये जो EQ है वो तीनों जगह कनेक्ट होने वाला है। सिंपल सी बात है, आपको विजुअल दिख भी रहे हैं, routing दिख रही है, सिट्रस का सिग्नल EQ में जा रहा है, हार्मलेस का सिग्नल EQ में जा रहा है, एफ एल कीज़ का भी सिग्नल EQ में जा रहा है। काफ़ी सही चीज़ इस तरह से हो जाती है। यहाँ पर चाहे तो मैं एक हाई पास फिल्टर भी डाल सकता हूँ। अब मान लेते हैं कि यहाँ पर मेरे को एक रिवर्ब ऐड करना है, रिवर्ब प्लगइन ऐड करना है, लेकिन अगर मैं डायरेक्टली ऐड करूँगा तो हर चीज़ बिल्कुल मडी हो जाएगी और वो ज़्यादा क्लियर भी नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं करूँगा ऐड प्लगइन और यहाँ पर मैं ऐड कर लूँगा रिवर्ब टू। तो लो जी, यहाँ पर आ गया मेरे पास रिवर्ब टू, बट इसको मैं यहाँ पर कनेक्ट नहीं करने वाला, मैं इसको एज पैरेलली कनेक्ट करूँगा। ये जो सिग्नल है ना बेसिकली, ये वाला सिग्नल जाऊँगा यहाँ पे और ये वाला सिग्नल यहाँ पे। अब ज़रा अगर आप ध्यान से देखें कि ये चेन हो क्या रही है, सबसे पहले तो इन तीनों की साउंड आ रही है EQ पे, और EQ से निकल रही है दो साउंड, मतलब सेम लेवल पे दो साउंड निकल रही है। एक जा रही है डायरेक्टली टू FL studio, जिसको हम अपना ड्राई सिग्नल कहेंगे, और एक जा रही है हमारे रिवर्ब के साथ, मतलब जिसको हम वेट सिग्नल कहेंगे। तो वही वाली चीज़ जो हम सेंड में करते थे भाई, ड्राई वाले हम all the way down, wet level all the way up, और लो जी बन गया हमारा पैरेलल रिवर्ब।
तो बड़ी सिंपल सी चीज़ है कि यहाँ पर हम पैरेलल चीज़ भी कर सकते हैं, जो हम बेसिकली सेंड बना के करते थे ना यहाँ पे। लाइक पहले हम क्या करते थे, जैसे ये patcher है, कंट्रोल एल करके मिक्सर पर आउट कर दिया और यहाँ पर हम इस तरह से सेंड बना देते थे। यहाँ पर हम रिवर्ब ऐड कर देते थे और जिसको बाद में हम यहाँ से मैच करते थे वॉल्यूम। अगर आपको इसके बारे में जानना है तो मैंने ऑलरेडी एक सेंड के ऊपर वीडियो बना चुकी है, अगर आपको वो देखना है ए बटन में साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाने वाला है। फिलहाल देखो क्या चीज़ ये, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ एंडलेस है, आपको जो करना है वो कर सकते हो, राइट। तो ये काफ़ी ज़्यादा आसान सी चीज़ हो जाती है। अब हम जाएंगे patcher में थोड़ा सा और डीप और हम जानेंगे किस तरह से आप लिटरली इसको एक प्लगइन की तरह यूज़ कर सकते हो। मतलब अभी आपको देखो प्लगइन्स के अंदर जाना पड़ रहा है और उसके बाद उसमें छेड़खानी करनी पड़ रही है, लेकिन मैं ऐसा कुछ कर दूंगा कि आपको प्लगइन्स के अंदर जाना ही नहीं पड़ेगा और दूर से ही जस्ट एक नॉब बन जाएगी, उससे आपका काम बन जाने वाला है। तो उसके लिए हम चलेंगे यहाँ पर सरफेस में। सरफेस बोले तो वो वाला एरिया जहाँ से यूज़र खेलेगा, और मैप आप कह सकते हो जो बैकएंड है। तो मैं कंप्यूटर इंजीनियर वाला बंदा हूँ तो मैं इस तरह से आपको समझाऊंगा कि जो मैप है मतलब वो बैकएंड है और ये जो है ये आपका फ्रंट एंड है जो यूज़र को, जो यूज़ करने वाले को दिखने वाला है, राइट। यहाँ पर मैंने ऐड किया और यहाँ पर आपको नॉब्स मिल गए। देखो कोई सा भी नॉब्स ले सकता हूँ। फॉर एग्जांपल चलो मॉडर्न डिजिटल, मैंने इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। अब मान लेते हैं ये जो प्लक वाला है इसको मेरे को कंट्रोल करना है उस नॉब से। तो मैं क्या करूँगा, इस प्लक वाले नॉब पे मैं करूँगा राइट क्लिक और इसको कर दूंगा एक्टिवेट। कुछ नहीं हुआ। अब यहाँ पर जाऊँगा, ये जो नॉब है ना इसका यहाँ पर डॉट क्रिएट हो जाएगा। अगर इस नॉब के ऊपर मैं लेके जाऊँ, होवर करूँ अपने माउस को, तो आपको हिंट पैनल भी दिखेगा, वहाँ पर बता रहा है नॉब वन और यहाँ पर भी एक रेड डॉट आ चुकी है। मतलब तो यहाँ पर एक ऐसी चीज़ है जिसको आप कंट्रोल कर सकते हो। तो इस वाली चीज़ को मैं कनेक्ट कर दूंगा इस वाली चीज़ से। अब देखो इसको मैंने कर दिया साइड। अब अगर मैं इस नॉब को मूव करूँ सो यू विल सी कि ये जो प्लग वाली नॉब है ये भी मूव होगी। So as you can see अब मेरे को हार्मलेस के अंदर जाने की ज़रूरत ही नहीं है और मैं यहीं से कंट्रोल कर सकता हूँ। यहाँ पर मैं और चीज़ें भी बना सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर गया और यहाँ पर मैंने एक स्लाइडर ले लिया, ग्रीन ई क्यू करके है एक स्लाइडर जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगता है। देखो ये स्लाइडर मैंने ले लिया और उसके बाद स्लाइडर की भी यहाँ पर एक रेड डॉट बन गई। अब इस स्लाइडर से मैं क्या कनेक्ट करने वाला हूँ, चलो यहाँ पर मैं ई क्यू में गया और लेट से मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ, राइट। तो यहाँ पर गया, राइट क्लिक एक्टिवेट और अगेन इस वाली चीज़ को कनेक्ट कर दिया इस वाली रेड डॉट के साथ। और अब अगर मैं इसको मूव करूँ तो देखो ये चीज़ मूव हो रही है। बड़ी सिंपल सी चीज़ है, कुछ हार्ड चीज़ है ही नहीं। और मैं यहाँ पर लेट से यहाँ पर एक और मैं लेट से बटन ऐड कर लेता हूँ, लाइट एरो। देखो ये एक बटन हो गया, एक छोटा सा बटन, राइट। अब इस बटन को मेरे को कहाँ से लिंक करना है वो भी मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं चलता हूँ रिवर्ब पे और इसको मैं एक्टिवेट कर देता हूँ और इसको मैं कनेक्ट करता हूँ यहाँ से। तो अब होगा क्या, जैसे ही मैं इसको क्लिक करूँगा वैसे ही हमारा रिवर्ब ऑन हो जाएगा, जैसे ही मैं इसको ऑफ करूँगा ये देखो हमारा रिवर्ब ऑफ हो जाएगा। ठीक है, अभी अगर मैं प्ले करूँ इसको, बिल्कुल ड्राई सिग्नल है, इसको ऑन किया, रिवर्ब आना चालू हो गया। इस नॉब को घुमाएंगे प्लग चेंज होगा और इस स्लाइडर को छेड़ेंगे तो हमारा ई क्यू में जो हाई पास हमने बनाया था वो चेंज होगा।
देख सकते हो कितनी सिंपल सी चीज़ है और इस patcher के अंदर मैंने ये सारी चीज़ क्रिएट करी है। ये तो काफ़ी ज़्यादा बेसिक साउंड थी, आप ज़्यादा क्रिएटिव जा सकते हैं, आप जो है साउंड डिज़ाइन कर सकते हैं और काफ़ी सारी साउंड्स को इस तरह से लेयर कर सकते हैं। और ऐसे में पता है क्या होगा, जैसे कुछ साउंड्स होती है ना, फॉर एग्जांपल हम कॉर्ड्स बना रहे हैं और कॉर्ड्स में हमारे कुछ सिलेक्टिव साउंड्स हैं जिसको हम लोड करते ही हैं, तो आप लाइक यहाँ पर जाएगा सेव प्रीसेट एज और यहाँ पर जाके आप इसको सेव कर सकते हैं किसी भी नेम के साथ, तो फिर वो यहाँ पर शो होना चालू हो जाएगा और उसको आप लेटर ऑन किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर पाएंगे। So that's all for this video. I hope आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा। patcher के मैंने देखा है काफ़ी ज़्यादा कम ट्यूटोरियल्स हैं ऑन यूट्यूब, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ही शुरुआत करूँ इसकी, जिससे कि आपको कुछ नया सीखने को मिले, बिकॉज हर कोई बस मिक्सिंग और मास्टरिंग के बारे में ही बात कर रहा है। नो जोक, बट patcher के ऊपर बात करने की ज़रूरत है। तो that's all for this video. मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए it's goodbye from me. I am Sudhanshu Singh from Sudhanshu Singh music, sign out.